नमस्कार दोस्तो मैं युवाचारी बजरंग एडवान शोगा निरोत्रपिची किछा के इंदर नार्डोल हर्याना से दोस्तो आज गा जो वीडियो है वो बताऊँगा मैं कि गुटनों में जब गैप खतम हो जाता है कि कौन्सी एक्ससाइज विशेश करी यानकी गैप को ख सब्सक्राइब निचे की हड़ी चिपक जाती है यहनुक्त आ होते हैं मुख्या कारण यह है गुटनों में गैप खतम होने के कारण लोता यानि कि उपर और निचे कि हटिच चपक जाती है तो बीच में से या साइड में से किसी भी साइड चपक जाए पर दर्द का कारण यही है कि जूटनों का गैप खतम हो गया और उस गैप को खतम करने के लिए मैंने कई परकार की एक्सरसाइज बताई है आज विशेश है गैप पे ध्यान देने आपको जो गैप है उस गैप को ठीक करने के लिए विशेश दो अक्सरसाइज आपको करनी है वो आप जो मैंने पैकेज बना रखे हैं वो तो करने करने हैं उसके साथ भी करने है फिर भी दिन में अलग से समय निकाल के जिनका गैप खतम हो गया न वो ध्यान दे वो अलग से समय न बांद रखती हैं यह देखो मैंने पैरों में एक किलो वेट इसमें बांदा एक किलो वेट इसमें बांदा है जब भी आपको समय मिले यह गैप की एक्सराइज जरूर करें जिनको गैप की समझ्या है वह एक्सराइज अलग से करें सुबह की अलग करें शाम की अलग करें और नहीं गुमाएंगे खोड़ा गुटना बाहर निकालके और आराम आराम शैसे 20 से 50 बार करते रहेंगे कैसे मेरे साथ करेंगे गिनके करेंगे एक, दो, तीन, चार, पाथ, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, चोदा, पंदरा, सोला, सत्रा, ठारा, उन्नीस, बीस जिस पर कर पैर मैं गुमा रहा हूँ, बिल्कुल पैरों को डिला छोड़ दो, ठीक है, पैर में कोई खिचाओ ना हो, बिल्कुल आराम आराम से, और छोटा राउंड लगाना है, पूरा राउंड ऐसे नहीं लगाना है, तो आप ऐसे बैठे-बैठे, 20 बार से लेके, 50 बा गुमाना है, कैसे आप उल्टा गुमा लेजी, एक, दो, तीन, चार, पाच, छे, सार, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, चोदा, पंदरा, सोला, सतरा, ठारा, उननेश, बीश, ऐसे इसको आप खूब गुमा सकते हैं, यानि कि गुटनों के गैप को खोड़ने के लि ये विशेश एक्साइज है, बीश बार तो शुरुवात करने के लिए है, समझ गे?, कभी सोचों कि 20 बार में गैप खुल जाएगा, 20 बार तो आपको सिखाने के लिए है, विशेश को खोलना है, जो गुटनों में आपका खत्म हो गया है, उसको कोलने के लिए, बैठे पहले तो आदर डालने हैं, एक सब्कातों तक 20 बार करने हैं, फिर देरे देरे उसको 30 बार, 40 बार, 50 बार, 100 बार अब ऐसे बैठREY बैठेrem चाहिए आप 100 बार कर लेजिए या आप 1.5 सो बार कर लेजिए जैसे आपके इस्चाव spinal लाभाई ρाट बात में आप 10 kg से करें पात में एक केलों से करें अजिसे मैं बैठा-बैठा कितना भी गुमा लें। में बिच विज में खुब सारह करना वे सोखोशं की भी कर самых धोड़ने के लिए ले थी यह नोटीश में लेले तीओं यह मैंने बागती नमीं बता रिखी है वो अब इसमें वीडियो में अलगसे बताये है कि गुठ्टों का gap कैसी खुले तो यह आपको लग से मैनत करनी पड़ेगी टिक है अलग से वो से मेनत करनी पड़ेगी एक तो यह exercise है गुट्टों का गैप कोनने के लिए और दूसरी जो exercise है गुट्टों का गैप कोनने के लिए वो जो मैंने आपको बता रखी है फिर ऐसे कर लेंगे यहां पर मैंने बता निच्चे हाथ लगा कैसे यह टावल लगा लेजिए यह यह लगा लेजिए वेट बंदे रहने देजिए वेट को भी मत खो लिए क्योंकि अभी और करेंगे भी ठीक है आदा गंटा अगर वेट को देंगे न यह किये कह सकते हैं कि वेट वाल एक्सेसाइज अब इसको ऐसे दबा लेंगे फिज में एक, दो, तीन, चार, पाँच, छे, सार, आठ, नो, दस लूज, ये खूब सारी करनी है भी फिर दबाईए एक, दो, तीन, चार, पाँच, छे, सार, आठ, नो, दस दो बार, पाँच बार करेंगे फिर दबाई लेजिए एक, दो, तीन, चार, पाँच, छे, सार, आठ, नो, दस फिर दिलाई छोड़ दे फिर दबाई लेजिए एक, दो, तीन, चार, पाँच, छे, सार, आठ, नो, दस फिर डिला छोड़ दे फिर दबा लेजिए एक, दो, तीन, चार, पाच, छे, साथ, आठ, नो, दस अब दूसरे पैर्शे कर लेंगे यह हाद दिया इसके नीचे और दबा लेंगे एक, दो, तीन, चार, पाच, छे, साथ, आठ, नो, दस फिर दबाएंगे एक, दो, तीन, चार, पाच, छे, साथ, आठ, नो, दस फिर डिला छोड़ देंगे फिर दबाएंगे एक, दो, तीन, चार, पाच, छे, साथ, आठ, नो, दस फिर डिला छोड़ देंगे फिर दबाएंगे एक दो तीन चार पाँच छे साथ आठ नो दस एक बार फिर करेंगे आप चाहे तो मेरे साथ कर सकते हैं एक दो तीन चार पाँच छे साथ आठ नो दस पाँच बार इस पैर से और फिर हम पैरों को फिर लटका लेंगे और पैर लटका के अब ये जब पक जाए ना इलाते इलाते तो इसमें दूसरी एक्सेसाइज फिर करेंगे इसे फिर पैर उठा लिया पैर उठा के पंजोग अपनी और मोड के फिर रोग लेंगे ये वेट के साथ करनी है. बिना वेट भी मैंने बताए था कलद आपको तो ये वेट के साथ भी आपको करना है. अब एक किलो वेट बान के अधर आपको करना है. ये ध्यान दे जब आप पक जाएं आपको अक्सेसाइज करते हुए कम शिकंव 20 पतीश दिन हो जाए और वेट फाले असे साइज करते चाहिस तो एक मेह dosa के एक सारी करनी है मैं ये नहीं कह रहा कि आप को करना है नहीं है पकने का मतलब थीषन को पार कर जाएं पचास को पार कर जाएं ठीक है शिखाने के लिए मैंने 20 बार पता रखी है और फिर मैंने कहा wa कि आप 30 बार कीजिए, 50 बार कीजिए, जब इस चरेणे को भी पार कर लें, इस सेटेज को भी पार कर लेंगे, कि वह 50 बार होगी मैं 100 बार कर सकता हूं, तब के लिए जिसका 100 बार होने लग गया, वो जितनी बार चाहो दिन में यह exercise कर सकते हैं, अब मैं बताता हूं कि इसको 10 बार करो, इसको 20 बार भी रोक सकते, 20 गिन इतनी तक गिन के फिर रोक सकते इसको, ऐसे, उपर उठाया, उठा के रखो, क्योंकि देरे देरे जो गैप है वो तभी खुलेगा, तब मुँम सटेज से आगे बढ़ेंगी, 20 गिनती तो नोर्मल है, मैं सबह全े ही कहता हूं कि जो मेरे exercise है जिसने शुरूआत की है हो सकता है 10 से करो आप जरूर ने कि आप बीश ते करो मैं बीश शे करुआता हूं आप 10 से कर लो शुरूआत में देरे करो बाद में इसको देरे देरे बढ़ा दो اور 100 तक पुछा दो सो तक तक पहुझ गए तो आप पक गए, आप परीपक हो गए, एक्सरसाइज में, तो आपको कोई दिक्कट नहीय कि आपको इतनी बार करनी है, अप ऐसे करने आप करने के बार इसे गुमा सकते ही, यह आप बैठें बैठें जब भी आप खाली समय मिले आपके पास, यानि क फ़र गुटने बाहर निकाल लेजी और पैरों को आराम आराम से इलाते रिये आप किसी से हाथ बात कर रहे हैं तो आप इलाते रिये जैसे मैं आप से बात कर रहा हूँ और मेरे पैर हिल रहे हैं तो आप अपने पैरों को ऐसे इला सकते हैं नहीं तो अगर आप यह नहीं करोगे जो मेन है एक पूछते हैं कि कैसे ठीक करोगे गुटने एक मेरे पास आपते हैं कि गुटने कैसे ठीक करोगे जब कि इलाज है नहीं मैं यह तो बना रहा हूं कि गुटने का जो मेन कारण होता है जर्दगाव होता है गैप का खतम हो जा होंगा आप लोगों के लिए जो नए हैं उनको मैं 20 बार बताता हूं और जो पुराने हैं वो चाहे 100 बार कर सकते हैं ठीक है आप ऐसे करते रहे गुमाते रहे अपने पैरों को आज मेरा काम बताना था आपका काम करना है आपका गैप खुल जाएगा फिर मिलेंगे अगले व खारत धन्यवाद